Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 16th of March 2024. तो गाइस आज है तारीख 16 मार्च 2024 और है सैटरडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को, कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है न्योरा वैली नेशनल पार्क को, कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2023 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, which one of the following countries has its own satellite navigation system. ये जो चार देश आपको ऑप्शन में दिख रहे हैं, इनमें से कौन सा एक ऐसा देश है जिसके पास में खुद का सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम है? Option number A Australia, B Canada, C Israel या फिर डी जापान। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूं। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों इस न्यूज़ के बारे में आप लोगों ने देखा होगा, बहुत सारी चर्चाएं हो रही हैं, ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस अपलोड हो चुके हैं, बहुत न्यूज़ आर्टिकल्स नजर आएंगे। तो आज हम इसको थोड़ा विस्तार से समझने की कोशिश करेंगे। चाहे आप लाइव मिंट उठा लो, चाहे इवन आप The Hindu Newspaper उठा लो, सभी जगह पर इस टॉपिक को कवर किया गया है कि अभी ना डॉग की लगभग तेईस अलग अलग ब्रीड्स के ऊपर सरकार बैन लगा रही है, जिसको लेकर ऑलरेडी कई सारे जो कह सकते हो कि डेटा है वो हमारे सामने आया है। रीज़न क्या है, पिछले कुछ समय पर जो डॉग अटैक के केसेस हैं दोस्तों वो बहुत ही तेज़ी से बढ़ते हुए नजर आए हैं हमारे देश में। स्पेशली यहाँ पर बच्चों के ऊपर डॉग अटैक हो रहा है, है ना, या बूढ़े लोग हैं उनके ऊपर देखने को मिला है। इस वजह से इंडिया में स्पेशली बोला यह जा रहा है कि लगभग तेईस अलग अलग जो ये डॉग की ब्रीड्स हैं इसके ऊपर बैन लगाया जाएगा, इसके इंपोर्ट के ऊपर, इसके सेल के ऊपर, इवन जो अभी प्रेजेंट है इनकी ब्रीडिंग के ऊपर भी बैन लगाया जाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो तेईस अलग अलग स्पीशी हैं ये ह्यूमन लाइफ के लिए एक बहुत बड़ा खतरा साबित होती हुई नजर आ रही हैं, जिसको लेकर एक पूरी लिस्ट भी जारी की है, वो भी आगे मैं आपको शो करूंगा। ये सिमिलर टॉपिक आप यहाँ पर भी देख पाओगे। अब थोड़ा डिटेल से जानते हैं। ये तो आपको बता ही चुका हूँ कि केंद्र सरकार ऐसा क्यों कर रही है, क्योंकि यहाँ पर रीज़न यह है कि पिछले कुछ समय पर डॉग अटैक्स के, के जो केसेस हैं वो तेज़ी से इंक्रीज होते हुए नजर आए।
और ये जो ब्रीड्स के डॉग आज के समय पर इंडिया में प्रेजेंट हैं, उनकी स्टरलाइजेशन भी की जाएगी, यानी कि नसबंदी की जाएगी, ताकि आगे ये फर्दर ब्रीडिंग ना कर सकें, यानी इनकी पॉपुलेशन आगे ना बढ़े बिल्कुल भी। और इम्पोर्ट के ऊपर भी बैन लगा दिया जाएगा, यानी इंडिया में कुछ समय बाद ये डॉग्स नहीं नजर आएंगे अगर पूरी तरह से इनके ऊपर बैन लगता है तो। समझ गए। अब यहाँ पे अगर हम बात करेंगे ब्रीड्स की, तो इन तेईस ब्रीड में से सबसे पहला जो लिस्ट में नाम है वो है पिटबुल टेरियर का। ये जो डॉग है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कई बार इस डॉग से कई सारी जगह पर फाइटिंग वगैरह भी की जाती है। काफ़ी अग्रेसिव डॉग आपको ये देखने को मिल जाता है। फिर उसके बाद में दूसरा है तोसा इनू। ये जापानीज ओरिजिन का डॉग आपको देखने को मिल जाता है। आ, मतलब ये जो ब्रीड है ऐसी बुलडॉग जैसी, मॉस्टिफ जैसी ही है, बहुत ज़्यादा हैवी पावरफुल डॉग यहाँ पर ये नज़र आता है। ये भी काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव माना जाता है, स्पेशली जो यहाँ पर जिसको ये नहीं जानता, फैमिली के साथ में अगर ये पल रहा है तो फैमिली के प्रोटेक्शन के लिए तो रहेगा, लेकिन कोई स्ट्रेंजर है तो उसके लिए एक बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। देन उसके बाद में आता है अमेरिकन स्टैफोर्डशायर टेरियर, ठीक है। तो ये भी यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अमेरिकन ब्रीड है, नाम से ही पता चल रहा है। ये डॉग काफ़ी ज़्यादा तेज़ है, काफ़ी फुर्तीला है, लेकिन साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पे गुस्से में बहुत ज़्यादा आगे है, ऐसी रिपोर्ट्स बताती हैं। फिर उसके बाद में एक और ब्रीड है, वो है फिला ब्रेसिलेरिया। ये नाम से पता चल रहा है ब्रेसिलियरो बेसिकली। तो ये एक ब्राज़ील से ओरिजिन हुआ हुआ डॉग है, तो ब्राज़ीलियन मास्टिफ भी यहाँ पर इसको बोला जाता है। और अगर हम बात करेंगे फैमिली की, तो फैमिली में जब ये पलता है धीरे धीरे तो फैमिली के प्रति काफ़ी लॉयल रहता है, लेकिन इसके अंदर भी दोस्तों स्ट्रेंजर्स के प्रति काफ़ी गुस्सा देखने को मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं चीज़ें डिपेंड करती हैं उसके ट्रेनिंग के ऊपर में, किस तरीके से यहाँ पर डॉग्स को ट्रेन किया जा रहा है। फिर यहीं पर आता है डोगो अर्जेंटिनो। ये भी यहाँ पर बहुत खतरनाक माना जाता है। इवन ये वाला जो डॉग है दोस्तों, इसका यूज़ किया जाता है शिकार करने के लिए, ठीक है। कई बार दूसरे एनिमल्स को या स्ट्रेंजर्स को ये मार देता है। अब नाम पता चला है अर्जेंटिनो, तो ये एक बड़े साइज़ का वाइट मस्कुलर डॉग नज़र आता है, जो कि अर्जेंटीना से इसके ओरिजिन है, अर्जेंटीना से यहाँ पर ये बिलोंग करता है। स्पेशली यहाँ पर ये हंटिंग के लिए जाना जाता है, शिकार करता है, जंगली सुअरों का भी यहाँ पर ये शिकार करता हुआ नजर आता है। देन उसके बाद में मास्टिफ का नाम आपने सुना होगा, ठीक है। तो ये भी काफ़ी बड़े साइज़ का डॉग देखने को मिलेगा, है ना। फिर उसके बाद में अगर आप देखोगे इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शेयर की गई है। अगर हम इतिहास देखें मास्टिफ का, तो ये भी as a hunting dog use किया गया है, यानी शिकार करने के लिए यूज़ किया गया है। वॉर के अंदर में इन डॉग्स का यूज़ किया गया है। कई बार दूसरे एनिमल्स के साथ में फाइट करवाई जाती है, बुल्स, बियर के साथ में, इवन लायन के साथ में भी इस मास्टिफ की। देन उसके बाद में आता है रॉटवीलर। रॉटवीलर कई सारे लोगों के पास में होगा भी, लेकिन रॉटवीलर को लेकर ही पिछले कुछ समय पर ढेर सारी न्यूज़ हम लोगों ने देखी है, है ना। किस चीज़ को लेकर, डॉग अटैक के केसेस को लेकर, डॉग बाइट के केसेस को लेकर। तो जो रॉट व्हीलर्स हैं इनका एक समय पर इस्तेमाल करते थे, जो गाड़ी होती है ना उसको खींचने के लिए यहाँ पर रॉट व्हीलर्स का इस्तेमाल होता था मार्केट के अंदर में। तो ये भी बहुत ज़्यादा फुर्तीला, बहुत ज़्यादा पावरफुल माना जाता है। और सबसे चीज़ देखने को मिलती है रॉट व्हीलर का जो जबड़ा है, जो उसका जॉ है, वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होता है। मतलब अगर एक बार ये किसी का शिकार करने चला गया, किसी के ऊपर अटैक कर रहा है, किसी को अपने जबड़े में इसने दबा लिया, तो उस इसके जबड़े से उस व्यक्ति को छुड़ाना नामुमकिन है या बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, उसको ये रिलीज़ नहीं करेगा। तो उसके बाद में एक डॉग है केन कोर्जो। अब जो ये केन कोर्जो है ये ओरिजिनली इटली से आता है, ठीक है। अब ये भी काफ़ी फेमस है अपने आ, कह सकते हो जो जिस तरीके से ये फैमिली के प्रति लॉयल रहता है, है ना, वफादारी बहुत ज़्यादा हाई लेवल पर है फैमिली के प्रोटेक्शन के लिए। अपीयरेंस के बेसिस पर भी यहाँ पर बहुत शानदार देखने को मिलता है, जिस बेसिस पर लोग यहाँ पर इसको पालते हैं, ठीक है। बेसिकली जैसा इसको हम एज अ गार्ड डॉग बोला जाता है, गार्ड के फॉर्म में यहाँ पर इसको रख सकते हैं, इसको पाल सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर अपने मतलब जिससे ये जिसके प्रति काफ़ी ज़्यादा लॉयल है, है ना, उसको अच्छी तरीके से डिफेंड भी कर सकता है। लेकिन जो स्ट्रेंजर है उस स्ट्रेंजर के लिए यहाँ पर ये एक प्रॉब्लम भी साबित हो सकता है। देन उसके बाद में आता है अमेरिकन बुलडॉग। अब अमेरिकन बुलडॉग जो है, जिसका नाम आपने सुना होगा, अब ऑब्वियस ही बात है, नाम ही है अमेरिकन बुलडॉग, अमेरिका से बिलोंग करता है। तो इनका अगर आप देखोगे तो ये भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग माने जाते हैं और छोटे एनिमल्स का यहाँ पर ये अमेरिकन बुलडॉग हंट भी कर सकता है। देन आता है यहाँ पर एक और बोयर बोयल, ठीक है। ये भी एक कह सकते हो कि साउथ अफ्रीका से बिलोंग करने वाला बड़े साइज़ का डॉग है ये। इनकी जो हड्डियों का स्ट्रक्चर होता है वो बहुत ही ज़्यादा मजबूत होता है, मसल्स बहुत ज़्यादा होती हैं बॉडी के अंदर में और बहुत ज़्यादा बहादुर माने जाते हैं ये डॉग्स। और दूसरे डॉग्स के प्रति या कोई दूसरा अजनबी व्यक्ति उसके प्रति अग्रेशन भी बहुत हार्ड होता है इन बॉयर बॉयल का। तो ये तो हो गए बड़ी ब्रीड्स जो चर्चाएं में बनी हुई थी, लोग पालते हैं एज अ पेट, ठीक है, इंडिया में यहाँ पर ये बिकते हैं। अब इसके अलावा जो दूसरी ब्रीड्स है जिसके ऊपर बैन लगाया जा रहा है, ये एक है यहाँ पर टेरियर, यूके से बिलोंग करती है टेरियर। देन है कंगल, टर्की से आता है ये वाला डॉग। देन है यहाँ पर काकेशियन शेफर्ड डॉग, ये Russia, Turkey, Georgia, Azerbaijan, Armenia, Soviet Union, ठीक है, तो यानी वही जो ठंडे रीजन है स्पेशली वहाँ पर ज़्यादातर आपको ये देखने को मिलेगा। फिर एक सेंट्रल एशियन शेफर्ड डॉग है, सेंट्रल एशिया से बिलोंग करता है। South Asian shepherd dog Russia, Ukraine, Soviet Union में देखने को मिलता है, ठीक है, मतलब सोवियत यूनियन पहले हुआ करता था, सिंपल सी बात है, वो अब तो टूट के रशिया बन गया, दूसरे कंट्रीज बन गए उसमें से। फिर आता है यहाँ पर एक तोर्नजैक, बोस्निया, हेजर हर्जेगोविना एंड क्रोएशिया के अंदर में दोस्तों यहाँ पर ये वाला डॉग्स देखने को मिलता है। इनका ओरिजिन यहाँ से है, यहाँ से इनको लाया जाता है।
फिर आता है यहाँ पर रोडेशियन रिजबैक, तो ये साउथ अफ्रीका से बिलोंग करता है। फिर उसके बाद में यहाँ पर एक डॉग आता है सारप्लानिनेक, तो ये सर्बिया हो गया, नॉर्थ मैकेडोनिया हो गया, कोसोवो हो गया, यहाँ से मंगाया जाता है। फिर है वोल्फ डॉग्स, ठीक है। फिर यहाँ पे आप देख पाओगे जापानीज तोसा एंड अकीता, नाम से पता चल रहा है जापान से आता है। देन है कैनेरियो, ये कैनरी आइलैंड्स और जो स्पेन है वहाँ से इसको मंगाया जाता है। इतने ही नहीं, अभी ब्रीड्स खत्म नहीं हुई है, अभी थोड़ी ब्रीड्स और बची हुई हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे कि अकबैश, ये तुर्किया से मंगाया जाता है, नहीं टर्की से मंगाया जाता है। देन है मॉस्को गार्ड, अगेन रशिया से यहाँ पर इसको मंगाया जाता है। देन फिर उसके बाद आता है बैंड डॉग, ये यूके से मंगाया जाता है। तो ये सारी ब्रीड्स है जिसके ऊपर अभी बैन लगाने के बारे में सारे डिस्कशन चल रहे हैं और होपफुली यहाँ पर बैन भी लगेगा ऐसा लगता है, क्योंकि बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आ चुकी हैं कि जहाँ पर जहाँ पे आर्टिकल आपको दिखाएंगे कि बैन लगा दिया गया है, कहीं पर आपको आर्टिकल देखने को मिलेंगे कि बैन लगने वाला है। इस प्रकार की न्यूज़ बहुत सारी चीज़ें हैं और स्पेशली फोकस किया गया है कि भाई इनका इम्पोर्ट ना हो अब इंडिया में। इम्पोर्ट ना होने के साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इनकी ब्रीडिंग को रोका जाएगा, यानी आगे फर्दर प्रोडक्शन यहाँ पर ना हो और ज़्यादा यहाँ पर जो ये डॉग्स की पॉपुलेशन है वो यहाँ पर इंक्रीज़ ना हो। इस चीज़ के ऊपर एक स्पेशल फोकस रखा जा रहा है। बाकी दोस्तों आपको पता है ये सब रीज़न, इसके पीछे का रीज़न जैसे मैंने आपको बताया डॉग बाइट के केसेस का बढ़ना, और बहुत सारे केसेस पिछले कुछ समय पर नज़र आए हैं। हर दो दिन में एक नए केस आपको अखबार में मिल रहा है। बहुत डिटेल से इसका डिस्कशन मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो आपके क्या विचार हैं इस पर्टिकुलर कह सकते हो स्टेप पर, आप अपना नीचे कमेंट सेक्शन बता सकते हो। जो डॉग्स हैं इनको बैन करना सही है या गलत है, सही है तो क्यों सही है और गलत है तो क्यों गलत है। आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपने पॉइंट ऑफ व्यू को शेयर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे आते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक पर। यहाँ पर बात हो रही है लाइम डिजीज़ के बारे में। एक बीमारी अभी न्यूज़ में बनी हुई है, तो कोई बीमारी है, डिजीज़ है, तो हमारा हेल्थ के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट टॉपिक है, स्पेशली जीएस पेपर नंबर टू हेल्थ से आप इसको लिंक कर सकते हो। तो हुआ क्या है, अभी मैं आपको पहले ये न्यूज़ बता देता हूँ। न्यूज़ ये है कि लाइम डिजीज़ के जो केसेस है दोस्तों वो हाल ही में केरला के अंदर स्पेशली एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट के अंदर में देखने को मिले, जिस वजह से इसकी खबर चारों तरफ फैल गई। बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स लाइम डिजीज़ के बारे में डायरेक्टली डिस्कशन कर रहे हैं। तो एग्जाम के लिए पता होना चाहिए डिजीज़ है क्या, क्योंकि दोस्तों चाहे वो डेंगू हो, मलेरिया हो, ऐसे और भी कोई सारी बीमारियां हैं जिसको लेकर UPSC ऑलरेडी क्वेश्चंस पूछ चुका है। चलो अब बात करते हैं लाइम डिजीज़ की। तो लाइम डिजीज़ बेसिकली एक वेक्टर बॉर्न इन्फेक्शियस डिजीज़ है, यानी एक ऐसा इन्फेक्शन जो कि एक बैक्टीरिया की वजह से होता है। उस बैक्टीरिया का नाम है बोरेलिया बर्गडोफेरी। ये बेसिकली यहाँ पर उस बैक्टीरिया का नाम है। सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों यहाँ पर इस बीमारी का ट्रांसमिशन। ये बीमारी इंसानों में फैलती कैसे है? ये इंसानों में फैलती है एक इन्फेक्टेड कीड़े की वजह से। एक कीड़ा जिसको यहाँ पर इन्फेक्शन होगा इस प्रकार का, वो अगर एक इंसान को काट ले तो ये बीमारी उस इंसान में ट्रांसमिट हो जाएगी। वो कीड़ा कौन सा है? वो है black legged tick. Tick basically इस प्रकार के होते हैं, ये आप देख पाओगे अमेरिकन डॉग टिक है। ब्लैक लेग टिक ये वाले हैं जिसके पैर ही यहाँ पर ब्लैक कलर के हैं। सिंपल सी बात है, नाम ही इसका बता रहा है।
और ब्लैक लेग टिक को हम डियर टिक के नाम से भी जानते हैं। तो ये जो टिक है ये मेन कारण है, ये वाला कीड़ा मेन कारण है। कोई इन्फेक्टेड टिक है तो ये कहीं ना कहीं एक इंसान को जब काटेगा तो ये बीमारी उस इंसान में ट्रांसमिट हो जाएगी। फिर क्या क्वेश्चन ये भी उठता है कि भाई मान लो एक इंसान को ये हो गया तो क्या वो इंसान दूसरे इंसान में इसको फैला सकता है? नहीं। तो ऐसा स्प्रेडिंग का जो इसमें पूरा सिनेरियो है वो थोड़ा सा कमज़ोर है। कहने का मतलब है जो ये लाइम डिजीज़ है ये ह्यूमन से ह्यूमंस के बीच में नहीं फैलती, पेट से ह्यूमंस के बीच में नहीं फैलती, ना कोई हवा पानी वाटर किसी भी माध्यम से नहीं फैलती। बस खाली वही रीज़न है टिक, कोई इन्फेक्टेड टिक है तो उसकी वजह से डायरेक्टली यहाँ पर ये बीमारी फैल सकती है। और आज के समय पर सबसे ज़्यादा बीमारी कहाँ पर देखने को मिलती है? स्पेशली जो यहाँ पर जैसा महीना जो ज़्यादा गर्म होता है वहाँ पर। फिर बात करेंगे अभी के समय पर नॉर्थ अमेरिका हो गया, यूरोप हो गया, प्लस एशिया के कुछ और हिस्से भी हैं, वहाँ पर ये बीमारी आज के समय पर नज़र आती है। ये बीमारी अगर किसी को हो जाती है तो स्टार्टिंग में अगर आप देखोगे तो कुछ लक्षण दिखाई पड़ते हैं। हर एक बीमारी का यह हाल होता है भाई, लक्षण दिखाई पड़ते हैं। लेकिन लाइम डिजीज़ जब होता है तो इसके जो अर्ली सिम्टम्स होते हैं, जो लक्षण होते हैं, वो तीन से लेकर तीस दिनों के बीच में यहाँ पर दिखाई देते हैं। मान लो यहाँ पर एक टिक ने काट लिया तो उसके तीन से या तीस दिन तक यहाँ पे जो लक्षण है उसके बाद ही दिखाई पड़ता है या इस टाइम पीरियड में। अब वो लक्षण में क्या क्या हो सकता है? सबसे पहले सर में बहुत तेज़ी से दर्द होना, सुनने में परेशानी होना, ठीक है, मसल्स के अंदर में खिंचाव होना, दर्द होना। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बुखार आ जाता है, शरीर कांपने लगता है, शरीर कमज़ोर हो जाता है, थकान बहुत ज़्यादा हो जाती है, हार्ट में काफ़ी सारे इश्यूज़ होने स्टार्ट हो जाते हैं, वॉमिटिंग होने लगती है। तो ये सारे इसके सिम्टम्स हैं। जब भी किसी को ये लाइम डिजीज़ होगा तो ये लक्षण यहाँ पे उसके अंदर में नजर आएंगे। तो सिम्टम्स के बारे में ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों यहाँ पर यह भी है कि वैसे तो उसका ट्रीटमेंट अवेलेबल है, लेकिन अगर हम इसको प्रॉपर ट्रीट ना करवाएं कुछ लंबे समय तक, ये बीमारी बॉडी के अंदर पूरा बैक्टीरिया फैल चुका है, तो इससे कॉम्प्लिकेशंस और बढ़ सकती हैं। स्पेशली हमारे बॉडी के जॉइंट्स, हमारा हार्ट या नर्वस सिस्टम के ऊपर भी एक बहुत बुरा असर पड़ सकता है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया है। फिर बात आती है ट्रीटमेंट की कि अगर इतना ही खतरनाक है तो क्या इसका कोई उपाय है, अगर उपाय है तो वो क्या है। तो दोस्तों इसका जो स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है लाइम डिजीज़ का वो है एंटीबायोटिक्स। ऑब्वियसली बात है, बैक्टीरिया को ख़त्म करना है तो उसके लिए एंटीबायोटिक्स का हम इस्तेमाल करेंगे। और एंटीबायोटिक में भी यहाँ पर नाम आता है डॉक्सीसाइक्लाइन का और एमॉक्सिसिलिन का। तो ये दो एंटीबायोटिक्स हैं जिसको आप अर्ली स्टेजेस में दे सकते हो। धीरे धीरे यहाँ पर कुछ और एंटीबायोटिक्स जैसी ज़रूरत होगी वैसे दिया जा सकेगा, बट स्टार्टिंग में इन्हीं को देकर सिचुएशन को थोड़ा सा कंट्रोल किया जा सकता है। तो क्वेश्चन आपसे लाइम डिजीज़ को लेकर अगर बन जाए तो आप उसको आराम से हैंडल कर सकते हो। नाउ अब आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास भी एक बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसा आपने ये आर्टिकल देखा, ये सब आर्टिकल का बैकग्राउंड डेटा है ना, ये सब आपको एक प्रिंटेड फॉर्म में नोट्स के फॉर्म में प्रोवाइड करवाया जाता है इस ग्रुप में।
एक ऐसा पीडीएफ जिसका आप प्रिंट आउट वगैरह निकलवा सकते हो। दूसरी बात दोस्तों, इस पीडीएफ के अंदर में सारा कंटेंट हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम का होता है, तो दोनों मीडियम के एस्पिरेंट को हेल्प मिल जाती है। दूसरी चीज़, आपका यहाँ पे सारा कंटेंट सिक्योर रहता है। कहने का मतलब है आप जब पीडीएफ इकट्ठा करते हो, स्टोरेज के इश्यूज़ होते हैं वगैरह वगैरह, बहुत सारे इश्यूज़ आते हैं, वो सारे इश्यूज़ आपके यहाँ पे ख़त्म हो जाएंगे क्योंकि इस ग्रुप में सारा कंटेंट सिक्योर है। और अच्छी बात है कि सारा कंटेंट डेट वाइज पड़ा हुआ है, किसी भी तारीख का पीडीएफ उठाओ, डाउनलोड करो, डिलीट कर दो, अनलिमिटेड ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल है। इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो भी बहुत मिनिमम है, just 499 for the life time access. या जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप 499 में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। और गारंटी है कुछ दिनों बाद आपका अमाउंट ये रिकवर हो जाएगा, लेकिन बेनिफिट्स बरकरार आपको आगे मिलते रहेंगे। इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको आ, एक नंबर मिलेगा, ये वाला 8534873368। इस नंबर पर जाकर मैसेज कर देना कि I want to join this group. आपको वहाँ पर रिप्लाई मिलेगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कर सकते हो, मुझे किस तरीके से फ़ायदे होंगे। देन उसके बाद में फाइनली अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। नाउ दोस्तों, एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप लोगों से डेली बेसिस पर रहती है, यार मेक श्योर क्या करो, वीडियो में जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दिया करो। 5000 लाइक्स का हमारा टारगेट है जिसको प्लीज़ आप अचीव करवा सकते हो। नाउ आगे आते हैं। हाँ, अब यहाँ पर दोस्तों मुझे आप लोगों से एक इंपॉर्टेंट बात करनी है, पहले ज़रा उसको सुनो। कई लोग बोलते हैं सर The Hindu के आर्टिकल आपके वीडियो में थोड़े से कम हमको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, लेकिन कई लोगों का कहना है कि सर आपका वीडियो हमें बाकी वीडियोस के कंपैरिजन में ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगता है। अब देखो रीज़न क्या है, सबके अलग अलग डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज़ की मैं बात कर रहा हूँ। जो लोग अखबार देख रहे हैं, ठीक है, उनको पता है कि यहाँ वीडियो का इंपॉर्टेंस बढ़ चुका है। रीज़न क्या है, क्योंकि अखबार में कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं छप रहा है आजकल। छपता है तो डेफिनेटली डिस्कस किया जाता है। आज का मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा, आज का The Hindu अखबार उठाओ और पढ़ो, देखो आपको क्या इंपॉर्टेंट मिलेगा। पूरा आर्टिकल इलेक्ट्रल बॉन्ड से घिरा हुआ है, और ऐसा नहीं हमने इलेक्ट्रल बॉन्ड नहीं पढ़ा है, मतलब कईयों बार यहाँ पे पढ़ लिया होगा, एडिटोरियल डिस्कस किए हैं आपने, मेंस क्वेश्चन लिख रखे हैं उसके ऊपर में, ठीक है। तो ऐसा डिस्कस तो हम करते रहते हैं, ये बीच में आता रहता है, डिस्कस करते रहते हैं। तो अभी नहीं तो मैं अभी फिर से डिस्कस कर दूंगा इलेक्ट्रल बॉन्ड के बारे में, तो उसके लिए परेशान ना होइएगा। बाकी अगर आप देखोगे तो कुछ भी नहीं है दोस्तों आज के न्यूज़पेपर में जो इंपॉर्टेंट हो, एग्जाम के लिए रेलिवेंट हो, समझ गए? क्योंकि इंटरटेनमेंट वाली, मसाले वाली न्यूज़ तो आपको बहुत मिल जाएगी, लेकिन जब बात आती है एग्जाम में कुछ हेल्प करेगी तो उसमें कोई फ़ायदा नहीं है। अब ये मैंने डिस्कस किया है, ये चर्चा में है, तो इस वजह से यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, तो इस वजह से वीडियो थोड़ा डाइवर्सिफाई हो जाता है, ठीक है। तो आप इस बात को यहाँ पे समझना। बाकी मेरी कोशिश ये होती है कि जो भी इंपॉर्टेंट हो वो आपको कवर करवाया जाए, ना छोड़ा जाए, क्योंकि अगर मैं जो दो चार आर्टिकल हैं ज़बरदस्ती लेकर न्यूज़पेपर से डिस्कस करके चला भी जाता हूँ तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, ना आपको फ़ायदा होगा ना आपके एग्जाम में फ़ायदा होगा। उसकी जगह इधर उधर से जो कंटेंट लिया जाए वो भी चर्चाओं में है, वो छपा नहीं अखबार में, क्योंकि ऐसे बात है नहीं। क्योंकि देखो सिंपल सी चीज़ है, UPSC ने ये थोड़ी ना बोला है कि केवल The Hindu से ही आएगा सब कुछ, नहीं।
आपने सोर्सेज को डाइवर्सिफाई करने होते हैं, हर बार करने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका करंट अफेयर आएगा, ना कि केवल Newspaper आएगा। तो करंट अफेयर में बहुत सारी चीज़ें हैं जो कभी छपती हैं, नहीं छपती हैं, कोई इस Newspaper में छप रही है, कोई उस Newspaper में छप रही है, है तो करंट अफेयर। तो यहाँ पर जो वीडियो में आपको हर एक चीज़ प्रोवाइड करवाई जा रही है, यहाँ पे आपका काम और आसान हो जाता है। और जो लोग यहाँ पर सीरियस एस्पिरेंट हैं, ठीक है, जो पढ़ रहे हैं, सिलेबस पता है, अखबार पढ़ रहे हैं, उन्हें पता है वीडियो का इंपॉर्टेंस कैसे बढ़ चुका है। बट अभी यहाँ पर कुछ लोगों का कहना है कि सर ये वाला आर्टिकल, वो वाला आर्टिकल, तो वो आर्टिकल आप देखो, वो एंटरटेनमेंट वाला आर्टिकल है, मुझे सेंड भी करता है, मैं इसलिए बता रहा हूँ, अब नाम नहीं लेना चाहूँगा, मैं सेंड करते हैं कि सर ये आर्टिकल आपने कवर नहीं किया, बट वो आर्टिकल क्या आपके सिलेबस में मैच हो रहा है? पॉलिटिक्स से बढ़ा यार, अपोजिशन पार्टी ये कह रही है, ये नेता ये कह रहे हैं, तो वो स्टेटमेंट वाइज यहाँ पर आपके काम का नहीं है। स्टेटमेंट भी जब काम की चीज़ होती है तो वो डेफिनेटली मैं डिस्कस करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अभी कमेटी की रिपोर्ट आई थी, आपको पता होगा, वन नेशन वन इलेक्शन, कल वो डिटेल से मैंने डिस्कस किया, वहाँ पे क्या क्या पॉइंट ऑफ व्यू है वो डिस्कस किया, क्योंकि वो काम की चीज़ है। तो इस बात का दोस्तों ध्यान रखिएगा, क्योंकि मैं खुद नहीं चाहता कि आपका टाइम वेस्ट हो और फिर वो मुझे भी सेटिस्फाई नहीं करेगी चीज़ है, ठीक है, कि अगर मैं फालतू की चीज़ पढ़ा के चले जाऊँगा, क्योंकि यार फिर वो मुझे भी लगेगा, फिर नीचे लोग कॉमेंट में कहेंगे भी सर ये क्या पढ़ा रहे हो आप, समझ गए, अभी तो खैर ये नहीं आता। क्लियर हो गया? चलिए अब आगे आते हैं। मैं यही बात आप लोगों से कहना चाह रहा था, तो प्लीज़ आप बस खाली वीडियोस को रेफ़र कीजिए। आपको करंट अफेयर पढ़ना है, करंट अफेयर एग्जाम में आएगा और करंट अफेयर की जिम्मेदारी इन वीडियोस पे छोड़ दीजिए। मेरा पूरा टारगेट है कि मैं इस तरीके से कवर करके चलूँ कि आपकी हर एक चीज़ कवर हो रही हो, specially for the current affairs, ठीक है। चलिए यहाँ पे ये टॉपिक भी हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, वोकल फॉर लोकल चर्चाओं में। अब वोकल फॉर लोकल ये बात है काम की हमारी, किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है ये टॉपिक, न केवल UPSC, किसी भी एग्जाम में। ये क्या है? ये एक इनिशिएटिव है जिसको किसने लॉन्च किया है? नीति आयोग ने। भाई सिंपल सा पहला क्वेश्चन तो आपको यही धरा हुआ मिल सकता है कि बताओ भाई हाल ही में लोकल फॉर वोकल इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया, ये किसने लॉन्च किया? नीति आयोग ने लॉन्च किया। ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं क्योंकि ये सिलेबस का पार्ट है। क्लियर? अब दोस्तों यहाँ पर ये जो इनिशिएटिव है, ये जैसे मैंने बोला वोकल फॉर लोकल, आपको पता है स्पेशली जो लोकल एरियाज हैं उनको डेवलप करने के लिए ये इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया है और इस इनिशिएटिव को एस्पिरेशनल ब्लॉक्स प्रोग्राम के अंडर में रखा गया है। अब एस्पिरेशनल ब्लॉक्स कौन से होते हैं? एक ऐसा एरिया जो कि कहीं ना कहीं थोड़ा डिसएडवांटेज वे में चल रहा है, यानी कि थोड़ा पीछे है बाकी एरियाज के कंपैरिजन में। तो वोकल फॉर लोकल इनिशिएटिव हमारे नीति आयोग का ही एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है जो कि इस प्रोग्राम के अंदर में आता है, जिसका मेन मकसद है जो लोकल पीपल हैं उनको आत्मनिर्भर बनाना, उनका जो प्रोडक्ट्स हैं उनको और ज़्यादा प्रमोट करना। फॉर एग्जाम्पल कुछ कलाकार हैं, मटके बना रहे हैं, उस पर कला कर रहे हैं, है ना, तो उस एरिया की इकॉनमी को डेवलप करना, ये एक स्पेशल फोकस है यहाँ पर इस वोकल फॉर लोकल का।
तो इस इनिशिएटिव के हिस्से के तौर पर अगर हम देखेंगे तो पचास सॉरी पाँच सौ जो एस्पिरेशनल ब्लॉक्स हैं, मैं आपको बता चुका हूँ ऐसे एरियाज जहाँ पर डेवलपमेंट कम है, तो ऐसे एरिया के लोकल प्रोडक्ट्स को इस इनिशिएटिव के तहत हम एक मार्केट प्रोवाइड करवाएंगे और वो मार्केट दिया जाएगा आकांक्षा ब्रांड के अंदर में। तो आकांक्षा बेसिकली एक अम्ब्रेला, एक बहुत बड़ी ब्रांड रहने वाली है जिसमें जो ये लोकल यहाँ पे वर्कर्स हमारे होंगे, है ना, लोकल कलाकार होंगे, उनको एक पोटेंशियल मिलेगा कि भाई एक मार्केट उनको मिले, उनका जो प्रोडक्ट है वो वहाँ पर बिक सकेगा, इससे यहाँ पर उनका जो आ, कह सकते हो ग्रोथ है वो यहाँ पे हो सकेगा। ठीक है, तो इन प्रोडक्ट्स को और ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए, एंकरेज करने के लिए इस ब्रांड के अंदर में काम किया जा रहा है और इसको पूरी तरह से यहाँ पर एस्टेब्लिश किया गया है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस के प्लेटफॉर्म पर। ठीक है, यानी इस इस पोर्टल के तौर पर यहाँ पर इसको तैयार किया गया है। और जितने भी पार्टनर्स हैं दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ा सपोर्ट प्रोवाइड करवाने वाले हैं, इन लोगों को एक बहुत बड़ा सपोर्ट मिलेगा, स्पेशली यहाँ पर इनके प्रोडक्ट्स को एक जब मार्केट मिलेगा तो वहाँ पर आराम से बेच सकेंगे, ग्रोथ होगी, ओवरऑल लोकल इकॉनमी की ग्रोथ होती हुई नजर आएगी। समझ गए ना। अभी हम बात कर रहे थे गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस की, तो ये है क्या एग्जैक्टली? तो ये भी एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, स्पेशली जहाँ से सरकार चीज़ों को खरीदेगी। पब्लिक प्रोक्योरमेंट के लिए यहाँ पर एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जिसको 2016 में लॉन्च किया था ministry of commerce and industry के थ्रू। ये एक एक लौता वेबसाइट है, वन स्टॉप पोर्टल है, जहाँ पर ऑनलाइन जो गुड्स एंड सर्विसेज हैं जो अलग अलग सरकारी डिपार्टमेंट्स को, ऑर्गेनाइजेशंस को, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स को ज़रूरत होती हैं, तो वो अपने सामान को इस पोर्टल से परचेज कर सकते हैं। तो ऐसा मार्केट भी यहाँ पर इन लोगों को दिया जा सकेगा, ठीक है, इस इनिशिएटिव के तहत। अब बात करते हैं एस्पिरेशनल ब्लॉक्स की, ये क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर ये जो एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम है, जैसे मैंने बोला कि हमारे कुछ डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं उनको कैटेगराइज किया जाता है, उसमें एक सेक्शन आता है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट का, जो कि थोड़े से पीछे रह जा चुके हैं, वहाँ पर ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं है, ज़्यादा मतलब कह सकते हो कि ग्रोथ नहीं है as compare to the other districts. तो ऐसा प्रोग्राम 2018 में लॉन्च किया गया था जहाँ पे 112 डिस्ट्रिक्ट्स को कवर किया गया था हमारे देश के। और ये जो नया प्रोग्राम है इसका मेन मकसद यही है कि ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स को डेवलप किया जा सके, आगे ग्रो किया जा सके, ठीक है, हॉलिस्टिक डेवलपमेंट के ऊपर स्पेशल फोकस किया जा सके। और स्टार्टिंग में जो ये प्रोग्राम है वो 500 अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स को कवर करेगा हमारे इकतीस राज्य और यूनियन टेरिटरी से, ठीक है। और जो ये 500 डिस्ट्रिक्ट्स हैं इनमें से अगर आप देखोगे तो आधे से ज़्यादा जो ब्लॉक्स हैं वो केवल छः राज्य से आ जाएंगे। तो उत्तर प्रदेश से 68 ब्लॉक्स हैं, बिहार से 61, मध्य प्रदेश से 42, झारखंड से 34, ओडिशा से 29 और वेस्ट बंगाल से अगेन 29, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आर्टिकल समाप्त। ये भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अब आता है ये टॉपिक, ये हमारा जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के लिए इंपॉर्टेंट है। 2023 में आपने देख लिया था प्रीलिम्स में कितने खतरनाक खतरनाक क्वेश्चंस आ गए थे, थोड़ा सरप्राइज हो गए थे सभी लोग। तो दोस्तों अभी ना चाहे आप डाउन टू अर्थ उठाओ या कोई और मैगजीन उठाओ, वहाँ पर आपको ये आर्टिकल कॉमन देखने को मिलेगा हर जगह। तो ये क्या है, ये यहाँ पर बात हो रही है यूस्कॉर्पियोप्स क्राचन। तो स्कॉर्पियोप्स क्राचन ये क्या है? ये बेसिकली यहाँ पर एक नई बिच्छू की स्पीशी मिली है, स्कॉर्पियो की स्पीशी मिली है। तो जो हमारे रिसर्चर्स हैं उन्होंने यहाँ पर एक नई ऐसी स्पीशी के बारे में डिस्कवर किया है जिसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी पहले, यहाँ पर इस स्पीशी के बारे में कुछ नहीं पता था, और इसको नाम दे दिया गया स्कॉर्पियोप्स क्रचन। क्रचन क्यों दिया गया है? क्योंकि दोस्तों ये जो स्पीशी ढूंढी गई है बिच्छू की, ये थाईलैंड में मिली है। एक ऐसी स्पीशी जिसके बारे में दुनिया को पता ही नहीं था, बट अब पता चला है, एक ऐसी स्पीशी जो पहली बार डिस्कवर हुई है। तो ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं। तो थाईलैंड में बेसिकली यहाँ पर एक काइंग क्रचन नेशनल पार्क है, यहीं से इस स्पीशी को डिस्कवर किया गया है। तो ये क्या है स्कॉर्पियोप्स क्रचन? ये एक स्कॉर्पियोप्स वाली फैमिली से बिलोंग करता है, है ना। और नाम इसका कैसे रखा गया, जैसे मैंने बोला थाईलैंड में एक नेशनल पार्क है क्रचन नेशनल पार्क, वहीं पे इसका नाम वहीं से इंस्पायर होकर रखा गया है, ठीक है। उसके अलावा ये वाली जो बिच्छू की स्पीशी है दोस्तों, ये बहुत लिमिटेड वे में देखने को मिलेगी, ज़्यादा बड़े लेवल पर नहीं है, कहीं कहीं पर पाई जाती है। और कंपैरिजन अगर आप करोगे तो दूसरे स्पीशीज से ये साइज़ में थोड़े से छोटे हैं। इनका जो लेंथ वगैरह है लगभग वो वन इंच के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा, बहुत ही छोटे, ब्राउन कलर के कलर में, मतलब ब्राउन कलर इनका देखने को मिल जाता है ज़्यादातर। जो फीमेल्स है वो थोड़ी सी डार्कर हैं मेल्स के कंपैरिजन में इन बिच्छू की स्पीशीज़ में। और साथ ही साथ में यहाँ पर इन बिच्छू की आठ आँखें हैं और आठ पैर हैं। यही कुछ स्टेटमेंट, दो स्टेटमेंट ऐसे डाल दिए जाएंगे एग्जाम में और पूछ लिया जाएगा कि बताओ इस पर्टिकुलर स्पीशी को लेकर दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है या कितने स्टेटमेंट सही है, जो अभी लेटेस्ट तरीका है पूछने का। समझ गए? चलिए एक और टॉपिक, ये भी हमारा जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के लिए रेलिवेंट है। बात हो रही है ग्लोबल मीथेन ट्रैकर के बारे में। अगेन वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो हुआ क्या है दोस्तों, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी नाम की बॉडी का, सॉरी इस बॉडी का नाम तो आपने सुना होगा, नहीं सुना है तो कोई बात नहीं, मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के अकॉर्डिंग जो ग्लोबल मीथेन ट्रैकर है 2024, इन्होंने यहाँ पर दोस्तों ये ट्रैक करके बताया कि पूरे दुनिया में मीथेन का जो एमिशन है, जो ये पॉल्यूशन है, जो ये प्रदूषण है, मीथेन बहुत खतरनाक है हमारे लिए। तो जो भी हम फ्यूल यूज़ कर रहे हैं, जो भी यहाँ पर तेल, जो भी चीज़ें हम यहाँ पे जला रहे हैं, उससे जो मीथेन का एमिशन हो रहा है वो 2023 में जो अभी एमिशन हुआ है पूरे साल में, वो अभी तक का सबसे ज़्यादा था। तो ये रिपोर्ट आई है यहाँ पर ग्लोबल मीथेन ट्रैकर की। नाम से पता चल रहा है ये मीथेन को ट्रैक करता है, दुनिया में मीथेन किस लेवल पर रिलीज हो रहा है। तो और सवाल ये भी है कि ये रिपोर्ट कौन लेकर आता है, क्वेश्चन यहाँ से ही बन सकता है। तो दोस्तों ये पूरे साल की रिपोर्ट होती है, इस रिपोर्ट को रिलीज किया जाता है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के थ्रू। ये रिपोर्ट किस चीज़ के ऊपर बेस्ड है? जो हाल ही में हमारा मीथेन एमिशंस के डेटा अवेलेबल होते हैं उसके ऊपर ये बेस्ड होती है। यानी भाई जो भी हमारा एनर्जी सेक्टर है, इंडस्ट्रीज़ हैं जिन्होंने यहाँ पर मीथेन रिलीज़ किया है, है ना, उन सब का डेटा कलेक्ट करने के बाद में प्रॉपर तरीके से इसको तैयार किया जाता है और फिर उसके बाद में इस इन्फॉर्मेशन को इकट्ठा किया जाता है। अब ये जो ग्लोबल मीथेन ट्रैकर 2024 है, यानी कि मतलब अभी 2024 में आया ये डेटा, लेकिन हुआ क्या है, इसमें पूरे 2023 को कवर किया हुआ है। पूरे 2023 में मीथेन का एमिशन कितना कितना हुआ।
तो दोस्तों इस रिपोर्ट में ये पता चलता है कि साल 2023 में जो फ्यूल जलाया गया जिससे मीथेन एमिशन हुआ वो लगभग 120 मिलियन टन्स के आसपास था, जो कि अपने आप में ज़्यादा है। 2022 के कंपैरिजन में भी थोड़ा सा ज़्यादा है। सो साल ब साल क्या हो रहा है, मीथेन के एमिशन बढ़ रहे हैं, जबकि एक तरफ हमारा टारगेट क्या है, क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करना, पॉल्यूशन को रोकना, टेम्परेचर को मेंटेन करना। अब बात यहाँ पर आती है एक और चीज़ की, जो ये बायो एनर्जी है, एक प्रकार की रिन्यूएबल एनर्जी का फॉर्म। अब ये बायो एनर्जी कहाँ से जनरेट होती है? प्लांट से या एनिमल का कोई वेस्ट है उससे यहाँ पर ये जनरेट हो रही है, प्लांट वेस्ट जनरेट हो रही है। तो इसकी वजह से भी दोस्तों 10 मिलियन टन के आसपास एमिशंस जनरेट हुआ है 2023 में। और जो ये 120 मिलियन टन के आसपास मीथेन जनरेट हुआ है, एटमॉस्फेयर में रिलीज हुआ है। आप ये इमेजिन करो, इतना सारा मीथेन रिलीज हो रहा है एटमॉस्फेयर के अंदर में, और 120 मिलियन टन में से जो 80 मिलियन टन है ये केवल और केवल 10 देशों से रिलीज हुआ, और उन 10 देशों के अंदर में यूएस टॉप पर है। अमेरिका ने सबसे ज़्यादा तेल और गैस जलाया जिसकी वजह से मीथेन एमिशंस हुए। फिर उसके बाद में रशिया है, देन चाइना है, ये सब लीडर्स हैं। कोयला जलाया, तेल जलाया, जिससे बहुत सारा मीथेन एमिशन हमको देखने को मिला। स्टडीज़ यहाँ पर ये सजेस्ट करती हैं कि भाई हम लोग एक तरफ तो टारगेट रख के चल रहे हैं कि भैया क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करना है, लेकिन जो ये एमिशंस हो रहे हैं ये एमिशंस बहुत ज़्यादा हैं और जो हमारा टारगेट है वो बहुत पीछे रह जा चुका है। हम वो टारगेट अचीव नहीं कर पाएंगे। टारगेट्स बड़े बड़े हैं, पूरे दुनिया ने मिलकर टारगेट रखा 2030 में हम क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करेंगे, फॉसिल फ्यूल्स के एमिशंस एमिशंस को कम करेंगे। पेरिस एग्रीमेंट हुआ दोस्तों, वो क्या उसका कोई फ़ायदा निकला? कुछ नहीं निकला। पेरिस एग्रीमेंट में हमने डिस्कस किया था कि क्लाइमेट चेंज में जो ये वार्मिंग हो रही है, लगातार टेम्परेचर कम हो रहा है, इसको 1.5 डिग्री सेल्सियस पर रोक देंगे। रुका नहीं, एमिशंस लगातार हो रहे हैं। तो इतना सब कुछ होने के बाद जो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी है उन्होंने एक अनुमान बताया है कि भाई इस सिचुएशन को अगर हमें कंट्रोल करना है तो कितना खर्चा चाहिए होगा। पता है जितना एमिशन हो रहा है, जितना पोल्यूशन हो रहा है, इस मीथेन एमिशन को कंट्रोल करने के लिए हमें 170 बिलियन यूएस डॉलर्स खर्चने पड़ेंगे। और ये इनकम कह सकते हो बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो फॉसिल फ्यूल की इंडस्ट्री जितना पैसा जनरेट कर रही है ना, उसका ये पाँच परसेंट से कम ही है। तो बहुत सारा पैसा है डेफिनेटली, लेकिन जितना जनरेट हो रहा है इन इंडस्ट्री से उससे कम है। तो कहीं ना कहीं ये पैसा हमें खर्च करना होगा इस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, अदरवाइज जो हमारे टारगेट्स है वो टारगेट्स धरे के धरे रह जाने वाले हैं। अब यहीं पर बात आती है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की। आखिरकार क्या है ये इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, जरा जान लेते हैं, क्योंकि ये रिपोर्ट सामने को लेकर आई है। तो ये एक ऑटोनॉमस इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, एक ऐसा संगठन जिसमें कई सारे देश इसका हिस्सा हैं, सबकी सरकारें मिलकर वर्क कर रही हैं। इस बॉडी को बनाया गया था 1974 में, स्पेशली पेरिस के अंदर में।
ठीक है, तो पेरिस में ही यहाँ पर ये बॉडी का हेडक्वार्टर आपको नजर आएगा। इसका मेन फोकस है एनर्जी पॉलिसीज़ के ऊपर में, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, एनर्जी सिक्योरिटी और एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, इन चीज़ों के ऊपर ये स्पेशल फोकस रखता है। कहने का मतलब है जो एनर्जी हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो थोड़ी एफिशिएंट एनर्जी हो, यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी का ज़्यादा यूज़ करें, ऐसा यहाँ पर इसका ज़्यादा फोकस होता है। भाई ऐसी एनर्जी इस्तेमाल ना करें हम जिससे ज़्यादा प्रदूषण हो रहा हो। तो जो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी है दोस्तों, ये स्पेशली बनाई गई है कि भाई हम क्या कर सकें, लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी है, रिन्यूएबल एनर्जी है, सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, इसका ज़्यादा उपयोग करें। अब बात आती है इसकी ज़रूरत की। तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी को दोस्तों बनाया गया था जब एक ऑयल क्राइसिस चल रहा था 1973 से 74 के बीच में। फिर अगर आप देखोगे तो इसका मिशन, जैसे मैंने बोला, रिलायबल एनर्जी, अफोर्डेबल और क्लीन एनर्जी को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करना। और चार स्पेशल चीज़ों के ऊपर इस पर्टिकुलर बॉडी के फोकस होते हैं, energy security, energy development, sorry economic development, environmental awareness और दुनिया के साथ में एंगेज करके चलना, नए नए सोल्यूशंस को फाइंड करना कि कैसे हम अपने एनवायरनमेंट से संबंधित चिंताओं को कम कर सकते हैं। अब यहीं पर आता है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों, केवल इतना ही काम नहीं है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का, इसके साथ साथ ये कई रिपोर्ट्स को पब्लिश करता है। रिपोर्ट्स का नाम ध्यान रखिएगा क्योंकि कई बार एग्जामिनेशन में डायरेक्टली आपसे रिपोर्ट्स के बारे में पूछ लिया जाता है कि भैया बताओ ये रिपोर्ट कौन रिलीज करता है। तो मेजर रिपोर्ट्स में पहली है world energy outlook report, second है world energy investment report, third है world energy statistics, then world energy balances, then energy technological perspectives and then उसके बाद में आपको नजर आएगा एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर ये सारी की सारी जो रिपोर्ट्स हैं ये वो रिपोर्ट्स हैं जिसको रिलीज करता है हमारा इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। समझ गए? चलिए आते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, ये भी हमारे एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट देखने को मिलता है। बात हो रही है मैथमेटिक्स डे के बारे में। तो अभी recently international day of mathematics celebrate किया गया है, सबको पता है हर साल 14 मार्च को ये डे सेलिब्रेट किया जाता है, जिसने गणित को दोस्तों एक और ज़्यादा अल्टीमेट लेवल पर ले जाने की बात की है। अब इस इतिहास को जानना ज़रूरी है हमारे लिए, क्या है ये इंटरनेशनल डे ऑफ मैथमेटिक्स। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ चर्चा में है, तो एग्जाम में क्वेश्चन बनने के, चाहे UPSC में ना बने लेकिन वनडे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बनने के बहुत सारे चांसेस हैं। तो क्या है, तो हुआ क्या, अभी 14 मार्च निकली है, डे सेलिब्रेट किया गया जिस वजह से चर्चा में। इस बार साल 2024 के अंदर में इस इंटरनेशनल डे ऑफ मैथमेटिक्स का जो थीम है, इसका विषय है वो क्या है, वो है प्लेइंग विद मैथ। और ध्यान रखिएगा जो थीम होता है ना वो एज इट इज़ रटना ही पड़ता है, वो चेंज नहीं होता। और कई सारे एग्जामिनेशन में एसएससी वगैरह की बात करेंगे तो थीम पूछ लिया जाता है। अब बात करते हैं आखिरकार 14 मार्च ही क्यों, क्यों 14 मार्च को यहाँ हम इंटरनेशनल मैथमेटिक डे सेलिब्रेट करते हैं? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर यह भी ध्यान रखना होगा कि ये जो डे है ना इंटरनेशनल डे ऑफ मैथमेटिक्स, इसको हम पाई डे के नाम से भी जानते हैं। पाई आप समझ रहे होंगे, है ना, जो पाई का साइन होता है ये वाला, वो समझ रहे होंगे।
तो आपको पता है पाई की वैल्यू कितनी होती है, तो पाई की जो अप्रॉक्सीमेट वैल्यू होती है वो होती है 3.14, है ना। अब 3.14 को अगर हम मंथ और डे के फॉर्मेट में लिखें तो 3/14 इस तरीके से, यानी तीसरा महीना मार्च और 14 तारीख। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर ये पूरा डिजिट को सेट किया गया, जिस बेसिस पर इसी 14 तारीख को यानी हर साल 14 मार्च को क्या देखने को मिलता है, इंटरनेशनल मैथमेटिक्स डे और पाई डे, ठीक है। इन दोनों को यहाँ पर हम इसी दिन मनाते हैं। और जो पहला पाई डे है वो सेलिब्रेट किया गया था 1988 में, जो हमारे फिजिस्ट थे उस समय पर लैरी शॉ, उनके थ्रू यहाँ पर इसको सेलिब्रेट किया गया। फिर साल 2019 में यूनाइटेड स्टेट्स ने क्या किया, 14 मार्च को बिल्कुल डेजिग्नेशन दे दिया कि भाई हम अब हर साल 14 मार्च को पाई डे सेलिब्रेट करेंगे। इवन इतना ही नहीं दोस्तों, जो पाई को वैल्यू मिलनी स्टार्ट हुई, यूनेस्को ने दोस्तों पाई डे को as a international day of mathematics के तौर पर देखना शुरू कर दिया, ठीक है। तो जो हमारे मैथमेटिशियन और फिजिस्ट थे एल्बर्ट आइंस्टीन, ठीक है, ये जाने जाते हैं अपने जनरल थ्योरी के लिए, जनरल थ्योरी, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे तो उनका भी जन्म होता है यहाँ पर पाई डे पर 1879 में। तो पाई डे का इंपॉर्टेंस अपने आप में काफ़ी सारी जगह पर आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। अब उसके बाद पाई है क्या एग्जैक्टली, तो पाई मैथ, मैथ्स का एक यहाँ पर कॉन्सेप्ट आपको नजर आएगा। पाई क्या करता है, पाई रिप्रेजेंट करता है ratio of the circumference of a circle to its diameter. तो वो जो हमारा पूरा वैल्यू निकल कर आएगा वो पाई का निकल कर आएगा। सिंपल सी बात है, circumference upon diameter is equals to pi. और जो टोटल वैल्यू है यहाँ पर जो पाई की एक अप्रॉक्सीमेट वैल्यू मानी जाती है वो है 3.14, ठीक है। इतनी हम मान के चलते हैं, बाकी यहाँ पर ऐसे चलता रहेगा नंबर। वैसे ये एक इनफाइनाइटली लॉन्ग सा इरेशनल नंबर ये सीधा चला जाएगा जिसकी वैल्यू की कोई भी नहीं जान सकता, लेकिन इस वजह से हम 3.14 तक यहाँ पर रुक जाते हैं। तो ये पाई की एक अप्रॉक्सीमेट वैल्यू है। लेकिन इसी के साथ साथ दोस्तों आपको याद होगा हम पाई को ट्वेंटी टू इस टू सेवन यानी बाईस अपॉन सात करके भी लिखते हैं, ठीक है। तो पाई इज रफली इक्वल टू 3.14 और ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। अब बात आती है इतिहास की, ज़रा पाई के बारे में कुछ और बेसिक जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों ये जो पाई है ये कितना पुराना है, लगभग 4000 साल पुराना। इसको डिस्कवर किया गया था एंशिएंट बेबीलोनियंस के थ्रू, और बोला यह जाता है पाई का जो पहला कैलकुलेशन है वो सबसे पहली बार लाया गया था एक ग्रीक मैथमेटिशियंस थे जिनका नाम है आर्किमिडीज, उनके थ्रू यहाँ पर यह पहला कैलकुलेशन लाया गया पाई का। और पाई को यहाँ पे हम एज अ सिंबल, यानी कि जो मैंने बोला एज अ सिंबल के तौर पर हम पाई बनाते हैं, ठीक है। जो सिंबल है पाई का ये कहाँ से आया है, ये जो सिंबल है दोस्तों ये लाया गया था ब्रिटिश मैथमेटिशियन विलियम जोन्स के थ्रू। ये सिंबल यहाँ पर दिया गया 1706 में, ठीक है।
तो धीरे धीरे यहाँ पर वैसे शुरुआत इसकी बहुत पहले हो चुकी थी, फिर बाद में यहाँ पर अगर आप देखोगे तो धीरे धीरे यहाँ पर इसके बारे में और जानकारी निकलती रही, इसमें नए नए अपडेट्स जुड़ते रहे और फिर हम धीरे धीरे और आगे बढ़ते चले गए पाई के कॉन्सेप्ट के मामले में, समझ गए। अब बात आती है एप्लीकेशंस की, तो पाई का इस्तेमाल कहाँ पे होता है? तो मैथमेटिक्स में अलग अलग जगह पर अलग अलग वैरायटी में इसका यूज़ किया जाता है। साइंटिफिक कैलकुलेशंस के अंदर में जी स्पेशली जैसे बात करेंगे जियोमेट्री हो गया, ट्रिग्नोमेट्री हो गया, कैलकुलस हो गया, ऐसे और भी कई सारे यहाँ पर आपको टॉपिक्स देखने को मिलेंगे मैथ्स में जहाँ पर पाई का यूज़ किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे आते हैं। दोस्तों हमारा ये टॉपिक भी रह जा रहा था, लचित बोरफुकन जी के बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। अभी रिसेंटली ये न्यूज़ में बने हुए थे, चर्चा क्या हो रही थी, तो हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 125 फुट का एक ब्रॉन्ज स्टैचू का उद्घाटन किया, या ब्रॉन्ज स्टैचू यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर उद्घाटन किया, उसको अभी अनवील किया। और वो जो स्टैचू है वो लचित बोरफुकन जी का ही है। अहोम जनरल हैं लचित बोरफुकन। तो उनके बरियल साइट पर यानी कि असम के अंदर में जो जोरहाट डिस्ट्रिक्ट है उसके ईस्टर्न साइड में इस पूरे स्टैचू को अनवील किया गया है, जिस वजह से अभी यहाँ पर लचित बोरफुकन चर्चा में है। इनका इतिहास बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है एग्जाम के लिए भी, कई बार इनके बारे में अलग अलग एग्जामिनेशन में पूछा गया है। तो जीएस पेपर नंबर वन हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से आप इनको पढ़ के चलना। तो बात करेंगे लचित बोरफुकन जी के बारे में, तो एक बहुत ही बड़े लेजेंडरी आर्मी कमांडर रह चुके हैं ये अहोम किंगडम के। 1228 से लेकर 1826 तक यहाँ पर एक लेजेंडरी कमांडर की तरह इन्होंने सर्व किया। ये जाने जाते थे अपने लीडरशिप के लिए, स्पेशली कई सारी बैटल्स हुई और उसमें बहुत पॉपुलर बैटल है बैटल ऑफ सरायघाट। तो 1671 का जो ये बैटल ऑफ सरायघाट था दोस्तों, इसमें यहाँ पर इनका लीडरशिप बहुत ही ज़्यादा बड़े लेवल पर था। ठीक है, तो इनका लीडरशिप बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर हमको ये देखने को मिला करता था। उसके बाद यहाँ पर बात यह है कि इन्होंने मुगल फोर्सेस को यहाँ पर डिफीट किया। ठीक है, जब अहोम किंगडम चला ना, अहोम किंगडम काफ़ी लंबे समय तक रहा, 1228 से लेकर 1826 के बीच तक रहा। तो उसी बीच यहाँ पर बीच में एक लेजेंडरी आर्मी कमांडर के तौर पर उन्होंने सर्व किया। फिर 1670 में जो बैटल ऑफ सरायघाट था वहाँ पर लीडरशिप इनकी सबसे खतरनाक थी। और उसके अलावा मुगल फोर्सेस को कई बार हराया। मुगल फोर्सेस जो कि लीड की जा रही थी राजा राम सिंह वन के थ्रू इस पूरा बैटल के अंदर में, है ना, उनको भगाया। मुगलों ने कई बार अटैक करने की कोशिश की, लेकिन हर बार अहोम्स ने मुगलों को दौड़ाया है, मुगलों को हराया है। ये नंबर्स बहुत ज़्यादा यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो इस तरह का जो स्टैचू है दोस्तों, एक बहुत ऊंचा सा स्टैचू, उसको अभी अनवील किया गया। फिर बात यहाँ पर यह है कि जो ये बोरफुकन जी हैं, अहोम किंगडम में जो कह सकते हो कि बहुत पॉपुलर यहाँ पर इनका नाम आपको देखने को मिल जाता है। उसके अलावा ये जाने जाते हैं अपने गोरिल्ला टैक्टिक्स के लिए, जो सरप्राइज अटैक्स होते हैं उसके लिए यहाँ पर ये खासकर जाने जाते हैं, है ना। फिर उसके बाद में अगर आप इनके बारे में और डिटेल से जानोगे तो कई सारी बैटल्स यहाँ पे इन्होंने लड़ी। और उसके बाद 49 की जब एज थी इनकी, तो उस समय पर बीमारी की वजह से, इलनेस की वजह से यहाँ पर इनकी एक मृत्यु हो गई थी बैटल के बाद में।
फिर उसके बाद में अहोम किंगडम के बारे में कुछ छोटे छोटे की पॉइंट्स हैं, ज़रा ये मैं आपको इसके बारे में बता दूं। जो अहोम किंग्स थे दोस्तों, इन्होंने असम के बहुत बड़े हिस्से को रूल किया लंबे समय तक, लगभग 600 सालों तक यहाँ पर अहोम के हिस्से सॉरी असम के हिस्से को रूल किया, थर्टीन सेंचुरी से लेकर नाइनटीन अर्ली नाइनटीन सेंचुरी तक, ठीक है। तो इस बीच कई बार इनके ऊपर अटैक्स हुए, लेकिन हर अटैक्स, स्पेशली मुगल्स की बात करेंगे, मुगल्स ने सीरीज़ ऑफ अटैक्स करे, लेकिन यहाँ पर सारे अटैक्स अनसक्सेसफुल रहे। फिर बात आती है यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो अहोम्स हैं, अच्छा मैं यही बोल रहा था, पूरी सीरीज़ में कॉन्फ्लिक्ट्स हुए मुगल्स के साथ में 1615 से लेकर 1682 तक। तो जहांगीर का जो शासन स्टार्ट था, मुगल्स के, मुगल्स का जो एम्पायर था उसमें जो जहांगीर का शासन था, जहांगीर से के शासन से लेकर औरंगज़ेब के शासन तक कई बार अटैक्स हुआ अहोम्स के ऊपर में, बट सब कुछ यहाँ पर फेल रहे दोस्तों। तो ये यहाँ पर ये अहोम्स के बारे में बात हो गई। नाउ आज मैं अपने वीडियो को यहीं पर समाप्त करूँगा। रीज़न यह है कि वैसे हमारे दो आर्टिकल और हैं, आपको पता हुआ है, मुझे याद है, तो प्लीज़ आप लोग ये मत सोचिएगा कि मुझे याद नहीं है। हाँ, दो एडिटोरियल मुझे याद है कि हाँ दो एडिटोरियल रह जा रहे हैं। कल अपन संडे रहेगा, संडे में आर्टिकल भी कम रहते हैं तो संडे में हम उसका डिस्कशन कर लेंगे। मैंने पहले ही बोला था कल या परसों, तो आज नहीं तो कल, कल हमारा डिस्कशन हो जाएगा। बाकी दोस्तों वीडियो आपको पता है थोड़ा सा डिले हो जा रहा है, आज थोड़ा सा डिले हो गया है, बट फिर भी आठ बजे से पहले तक यहाँ पर अपलोड करने की मेरी पूरी कोशिश रह रही है, ठीक है। तो बाकी आते हैं प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन आज का यहाँ पर यह था कि भाई बताओ इन चारों में से कौन सा देश ऐसा है जिसके पास में अपना खुद का सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम है। तो इसका सही उत्तर है option number D Japan. Option number D is the correct answer, ठीक है। नाउ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।